तो जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है अरुण सिंह तोमर यानी कि Defense Ustaad। और जैसा कि मैंने आप लोगों से पहले कहा था कि ज्योग्राफी की जो हमने सीरीज पिछली बार कवर की थी, उसी तरीके से इस बार हम इकोनॉमिक्स की सीरीज भी कवर करने जा रहे हैं। ठीक है, इकोनॉमिक्स को हमने छोटे-छोटे टॉपिक्स में डिवाइड कर दिया है। हाफ एन आवर के लेक्चर्स रहेंगे, समथिंग अराउंड मेरे ख्याल से फिफ्टीन टू ट्वेंटी लेक्चर्स होंगे, और उन सारे लेक्चर्स में CDS के लिए प्लस CAPF को भी आप काउंट कर सकते हैं पेपर वन के लिए, और NDA तो इसमें आ ही जाता है। इन तीनों के लिए जो हमारा इकोनॉमिक्स का पोर्शन है उसको हम बेसिक से कवर करने वाले हैं। इस तरीके से कवर करेंगे कि भाई जो आपके साइंस वाले बंदे हैं जिनको इकोनॉमिक्स बिल्कुल भी पल्ले नहीं पड़ती है, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा आसान काम रहे। ठीक है, तो फिर इधर उधर की गॉसिप नहीं होगी, सीधी सी बात है, हम डायरेक्ट मुद्दे की बात करेंगे। बस उससे पहले बता दूं कि please like share and subscribe this video. इस सीरीज़ को आप शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ में, क्योंकि एक महीने बाद ही CDS है और एक महीने के अंदर हम पूरा इकोनॉमिक्स अच्छे से कवर कर लेंगे और फिर इसकी क्वेश्चन सॉल्विंग वगैरह भी करें। ठीक है, तो ये वाला जो हो ही गया। और ज्योग्राफी की जो आपकी प्लेलिस्ट है इसको भी शेयर कर देना है। इसमें अराउंड फोर्टी लेक्चर्स हैं। जो भी बंदा ज्योग्राफी के लिए बेसिक से प्रिपेयर करना चाहता है वो इस सीरीज के थ्रू कर सकता है। ठीक है, तो चलिए इकोनॉमिक्स की स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे Indian economy on the eve of independence. स्वतंत्रता के समय हमारी इंडियन इकोनॉमी का क्या हाल था। तो देखो, ये जो प्रेजेंट डे इकोनॉमी हमारी इंडिया की है, यानी कि जो स्ट्रक्चर आपको अभी देखने को मिलता है हमारी इकोनॉमी का, ये अभी के द्वारा बनाया गया नहीं। ठीक है, इसकी जो जड़ें हैं, इसकी जड़ें आपको कहाँ मिलेंगी? इसकी जड़ें आपको मिलेंगी हिस्ट्री में। अब हिस्ट्री में वही कहाँ? हिस्ट्री में खासकर आपको उस पीरियड में जब इंडिया हमारा ब्रिटिश रूल के अंदर हुआ करता था। सीधी सी बात है, है ना। अब ये ब्रिटिश रूल कब तक चला? ये ब्रिटिश रूल तकरीबन दो सौ सालों तक भाई चला है, और जिसमें हमारा देश जो है उसके बाद पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हो। ठीक है, अब देखो सीधी सी बात है कि भाई ब्रिटिश रूल का एम क्या था? ब्रिटिश रूल कॉलोनियल रूल का सोल पर्पस था इंडिया को एक रॉ मटेरियल के सप्लायर के तौर पे तब्दील कर देना, है ना। यानी कि इंडिया जो था उसको उन्होंने कच्चे माल के सप्लायर के तौर पे तब्दील कर दिया, ये उनका बेसिक एम था। और ये जो कच्चा माल है इसको खपाया कहाँ जाएगा, इसको कहाँ लगाया जाएगा? तो इसको लगाया जाएगा मॉडर्न इंडस्ट्रीज में। कौन सी मॉडर्न इंडस्ट्रीज में लगाया जाएगा?
ये मॉडर्न इंडस्ट्रीज आपकी ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन की भाई जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज होंगी वहां पर इस कच्चे माल को लगाया जाएगा और वहां से, है ना, देखो भाई कच्चा माल यहाँ भेजा जा रहा है, यहाँ जबरदस्ती उगाया गया, उस पर इस माल को ट्रांसपोर्ट करके जो है, फॉर एग्जाम्पल इसमें हम इंडिगो ले लेते हैं, इंडिगो यानी कि नील, ये तो आपने काफी ज्यादा सुना ही होगा, है ना। तो नील को लिया भाई, इसके बाद कच्चे माल को सस्ते दामों में ब्रिटेन के ट्रांसपोर्ट करवाया और ब्रिटेन से फिनिश्ड गुड्स बनवाए इनकी मॉडर्न इंडस्ट्रीज में, और उसके लिए उनको ऑलरेडी अवेलेबल मार्केट भी मिल गया, यानी कि इंडिया में ही उस सामान को उन्होंने खपा भी दी। तो कच्चा माल भी मिल रहा है और कच्चे माल के साथ साथ उनको फिनिश्ड प्रोडक्ट्स के लिए मार्केट भी मिल रहा है, ठीक है। तो ये एक तरह की भाई आपकी एक्सप्लोइटिव नेचर था रिलेशनशिप का, यानी कि यहाँ पर ये जो आपकी रिलेशनशिप थी ये आपकी उत्पीड़न पे बेस्ड थी, शोषण पे बेस्ड, ठीक है। ये इस रिलेशनशिप को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हमें लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे देखना है कि भाई जिस लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे इंडियन इकोनॉमी अभी आ चुकी है करंट में, पिछले सात सत्तर अस्सी सालों में पहले से, तो उसको समझना है तो उसको हमें समझना पहले ज़रूरी होगा। तो इसमें पहला पॉइंट आ जाता है low level of economic development under the colonial rule, नाम से ही पता चल रहा है। देखो ब्रिटिश रूल्स के आने से पहले इंडिया की जो इकोनॉमी थी ये काफ़ी हद तक इंडिपेंडेंट थी, यानी कि मुगल रूल की बात करूँ तो मैं मुगल टाइम्स में भी इंडिया की इकोनॉमी जो थी फिर भी ठीक ठाक थी, फ्लरिश कर रही थी, ठीक है, इतनी भी बर्बाद मुगलों ने नहीं की थी, उनके भी खुद के आर्थिक हित से उनको भी उनको साधना था। तो इंडिया की जो इकोनॉमी है वो आपकी ब्रिटिश रूल से पहले भी काफ़ी हद तक इंडिपेंडेंट थी। लेकिन अगर हम मेन सोर्स ऑफ लाइवलीहुड की बात करें, रोजी रोटी की बात करें, तो यहाँ पर एग्रीकल्चर आ जाता है, ठीक है। Agriculture main source of livelihood आ जाता है मेजोरिटी ऑफ the people के लिए, यानी कि लोग जो हैं वो आपके खेती किसानी पर निर्भर थे अपनी रोजी रोटी के लिए, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ हमारे देश में और भी बहुत अलग अलग तरह की मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज जो थी वो होती रहती। ऐसा नहीं है भाई मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज नहीं होती थी, मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज बहुत ज़्यादा होती थी। हम लोग खासकर अपनी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते। हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज बहुत ज़्यादा वेल नोन थी, अलग अलग देशों में फैली हुई थी। कौन कौन सी फील्ड में हम कॉटन की फील्ड में जाने जाते थे, ठीक है, सिल्क हो गया, यानी कि कॉटन और सिल्क जो हो गया आपकी टेक्सटाइल्स हो गए, इनकी फील्ड में हम बहुत ज़्यादा वेल नोन थे। इसके साथ साथ मेटल और प्रेशियस स्टोन्स जो हो गए, इनके वर्क में भी भाई हम लोग बहुत ज़्यादा फेमस थे, ठीक है। ये जो पूरे के पूरे आपके प्रोडक्ट्स थे ना, ये आपके वर्ल्ड वाइड मतलब इनकी रेपुटेशन थी आपके वर्ल्ड के अलग अलग मार्केट्स में। क्यों? क्योंकि भाई हम जो fine quality of material use करते थे वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट, ठीक है। जो क्राफ्टमैनशिप थी हमारी भाई उसकी हाईएस्ट हाई स्टैंडर्ड्स थे। ऐसा नहीं था भाई कोई भी बंदा आके कुछ भी बना दे रहा है, नहीं, हाई स्टैंडर्ड्स थे क्राफ्टमैनशिप के। तो हमारे यहाँ से जितने भी इंपोर्ट बाहर जाते थे, है ना, सॉरी हमारे यहाँ से मतलब जो भी एक्सपोर्ट जाते थे, बाहर के लोग जो इम्पोर्ट करते थे, उसमें ये सब देखा जाता। इसीलिए भाई हमारा जो इकोनॉमी है वो बहुत ज़्यादा एकदम अच्छे लेवल पे देखा जाता था। एंशिएंट अगर आपने आ, क्या बोलते हैं मेडिवल हिस्ट्री पढ़ी होगी, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी होगी, तो आपको पता होगा भाई इंडिया से क्या क्या सामान जाता था, क्योंकि हमने फॉरेन ट्रेड का एक सर्टेन पार्ट उसमें पढ़ा है। एक्चुअली हम लोग जो करंट में CDS का पढ़ा रहा हूँ तो उसमें तो आएगा ही आएगा। I don't know out कि आप लोग वो चीज़ पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो पढ़ लेते, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं कि भाई इकोनॉमिक पॉलिसीज जो भाई हमारी कॉलोनियल गवर्नमेंट ने अपनाई है ना, जो भाई हमारी कॉलोनियल गवर्नमेंट थी यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उन्होंने जो इकोनॉमिक पॉलिसीज अपनाई थी इंडिया में वो कैसी थी, उनका बेसिक एम क्या था। तो जैसे हमने पहले बात करी थी कि उनका बेसिक एम था कि भाई उनकी जो होम कंट्री है, अब उनकी होम कंट्री है, उनकी होम कंट्री थी ब्रिटेन, तो ब्रिटेन के आर्थिक हितों की रक्षा करना उनका मेन काम था, है ना, कि भाई हम क्या करेंगे, हम अपनी इंडस्ट्रीज को प्रोटेक्शन देंगे, हम उनको ही क्या करेंगे, हम उनको ही प्रमोशन देंगे, प्रमोट करेंगे, है ना, हम अपनी होम कंट्री के आर्थिक हितों की रक्षा करेंगे। इस प्रकार से हमें इंडियन जो इकोनॉमी है उसके डेवलपमेंट से कुछ भी लेना देना नहीं है, ठीक है, हमें बस उनका शोषण करना है, उनका उत्पीड़न करना है। तो ऐसी पॉलिसी जो आपकी ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा, फिर उसके बाद में ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा जो अपनाई गई, इनसे हमारी इंडियन इकोनॉमी के फंडामेंटल स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा चेंज देखे, है ना। आप किसी को भी ज़्यादा टाइम तक दबा के रखेंगे, आप किसी को भी ज़्यादा टाइम तक स्ट्रेस में रखेंगे तो स्ट्रेन आ जाएगा, और वो जो स्ट्रेन है वो उस बंदे के कैरेक्टरिस्टिक्स को चेंज तो कर ही देगा। तो उसी प्रकार से हमारा जो फंडामेंटल स्ट्रक्चर है इंडियन इकोनॉमी का, उसमें भी बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिले। हमारी जो कंट्री थी, जो मैं आपको बताया, वो रॉ मटेरियल के सप्लायर के तौर पे बदल गई, और उसके साथ साथ रॉ मटेरियल तो भाई हम ब्रिटिश को दे ही रहे थे, और वहाँ का जो आपका फिनिश्ड गुड्स था, वहाँ का जो बना हुआ सामान था, उसके लिए हम क्या हो गए, हम एक कंज्यूमर के तौर पे हो गए कि भाई ये भी हमें ही खा मतलब यूज़ करना था, ठीक है। तो ब्रिटेन के फिनिश्ड इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स इंडिया में ही लगाए जा रहे। अब एक सर्टेन एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ जो कि इंडिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एक बहुत प्रोमिनेंट एग्जाम्पल आ जाता है, हमारे हैंडीक्राफ्ट, ठीक है। बंगाल की खासकर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर एक कपड़ा आ जाता है जिसको कहा जाता है मुस्लिम, ठीक है, मुस्लिम नहीं मुस्लिम। ये कॉटन टेक्सटाइल होता है, इसका ओरिजिन बंगाल में, खासकर आपका ये जो ढाका नाम की जगह है, ठीक है, इसको पहले डक्का नाम से बुलाया जाता था, जो कि बांग्लादेश की राजधानी है।
उस टाइम पे यहाँ पर इसका प्रोडक्शन होता था। अब यहाँ पर एक वैरायटी आ जाती है आपकी डक्काई मुस्लिम की। इसने वर्ल्ड वाइड फेम आपका गेन किया है। क्यों? क्योंकि एक बहुत ही खास तरह का कॉटन टेक्सटाइल है और इसकी जो फाइनेस्ट वैरायटी है इसको हिंदी में मलमल कहा जाता है। कई सारे गाने सुने होंगे आपने शायद पुराने टाइम में, दुपट्टा मेरा मलमल का टाइम, ठीक है। तो ये मलमल जो है ये यही आपका मुस्लिम है, ठीक है। अब फॉरेन जो ट्रेवलर्स थे वो आपके मलमल, इसको मलमल शाही या फिर मलमल खास भी कहा करते थे, क्योंकि इसको सिर्फ रॉयल्टी के द्वारा ही पहना जाता था। ये जो कपड़ा था इतना खास था, ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट टाइप का होता था। ऐसी बहुत सारी पेंटिंग्स और पिक्चर्स में आपको इस तरह के कपड़े पहने हुए रॉयल्टी के जो लोग हैं वो देखने को मिल जाएंगे, इसीलिए मलमल खास या फिर मलमल शाही बोला जाता था। फॉरेन में बहुत ज़्यादा डिमांड थी। इवन जो आपके विक्टोरियन टाइम्स में देखा जाए तो विक्टोरियन टाइम्स में वहाँ की जो आपके नोबेलिटी थी, है ना, वहाँ के जो सामंत वगैरह थे ब्रिटेन के, वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा इसको पहना करते थे। धीरे धीरे एक्सेप्टेंस मिल गई और काफ़ी ज़्यादा लेडीज़ वगैरह इसको काफ़ी प्रेफर किया करते, ठीक है। फिर उसके बाद में एक एग्जाम्पल था, back to low level of economic development under the colonial rule. तो कॉलोनियल गवर्नमेंट ने कभी भी कोई सिंसियर अटेम्प्ट नहीं किया कि भाई इंडिया की जो नेशनल इनकम है उसको मेजर किया जाए, या फिर इंडिया की जो पर कैपिटा इनकम है, नेशनल इनकम यानी कि पूरा देश कितना कमाता है और पर कैपिटा इनकम यानी कि हर इंसान कितना कमाता है, ठीक है। तो कुछ इंडिविजुअल अटेम्प्ट्स हालांकि कुछ लोगों के द्वारा किए गए, लेकिन उससे कंफ्लिक्टिंग और इनकंसिस्टेंट रिजल्ट मिले, क्योंकि इन लोगों के पास इतने मीन्स नहीं थे, इतने तरीके नहीं थे जिससे कि पूरे नेशन के आपके रिसोर्सेज के बारे में पता लगा सकें या फिर बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता लगा सकें, ठीक है। कुछ नोटेबल एस्टिमेट्स वही हमारे एस्टिमेटर्स आ जाते हैं, लाइक दादा भाई नेहरू जी आ जाते हैं, ठीक है, एक तो भाई ये आ गए। उसके बाद में विलियम डिग्बी जो है ये भी आ जाते हैं, इन्होंने भी काफ़ी you know efforts किए। उसके बाद एक और बंदा आ जाता है जिसको कहा जाता है फिंडले शिराज, ठीक है। और फिर आ जाते हैं भाई हमारे वी के are we Rao और आर सी देसाई भी आ जाते हैं। ये कुछ लोग थे, ठीक है, इन्होंने इनके बारे में एस्टिमेशंस निकाले, लेकिन राव जो थे ना, आ, उनके जो एस्टिमेट्स थे कॉलोनियल पीरियड के दौरान इनको काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट माना, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर जो स्टडीज़ थी आ, वो जो हमारी स्टडी मतलब इकोनॉमिक्स के फील्ड में की गई कि कंट्री की जो ग्रोथ का एग्रीगेट है और जो रियल आउटपुट है first half of the twenty century के बाद में, वो आपका कभी भी दो परसेंट से ज़्यादा नहीं रहा, ठीक है, दो परसेंट से ज़्यादा नहीं रहा, यानी कि पर कैपिटा आउटपुट आपको हर साल कितना मिला है, तकरीबन हाफ परसेंट के आसपास, जो कि बहुत ज़्यादा बर्बाद।
अब अगर हम सेक्टर वाइज बात करते हैं, लाइक एग्रीकल्चर सेक्टर की बात कर लेते हैं, तो इंडिया की इकोनॉमी ब्रिटिश रूल के दौरान फंडामेंटली एग्रीगेरियन रही। एग्रीगेरियन का मतलब होता है एग्रीकल्चर पे बेस। तो भाई इंडिया की इकोनॉमी ब्रिटेन टाइम में आपकी एग्रीगेरियन रही है, यानी कि तकरीबन पिचासी परसेंट जो कंट्री के पॉपुलेशन है वो ज़्यादातर गाँव में रही है और उनकी जो रोजी रोटी थी वो डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर पे ही बेस्ड, ठीक है। लेकिन इतनी लार्ज पॉपुलेशन का ऑक्यूपेशन होने के बाद भी, है ना, इतनी बड़ी लार्ज पॉपुलेशन जो एग्रीकल्चर पे बेस्ड थी, उसके बाद भी एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उसमें आपका स्टैग्नेशन देखा गया, ठीक है। और इसके साथ साथ बेसिकली डिटेरिएशन भी देखा गया, यानी कि गिरावट लगातार देखी गई। एक तो मतलब सीधी सी बात है, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जड़ हो गया, स्टैग्नेट हो गया, है ना। पानी आपने देखा ना तालाब का, वो आपका स्टैग्नेट हो जाता है, यानी कि जम जाता है, उसके अंदर ही सारे फिर कीड़े मकोड़े सब कुछ आ जाता है, क्योंकि वो पानी आपका बह नहीं रहा है, लेकिन नदी का पानी कभी नहीं सड़ता। तो हमारा एग्रीकल्चर जो है वो भी काफी हद तक स्टैग्नेट हो गया था और यूजली डिटेरिएट भी करने लगा था। एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी की अगर हम बात करें तो बहुत ज्यादा लो हो चुकी थी। एब्सोल्यूट टर्म्स में अगर देखा जाए तो इस सेक्टर में कुछ ग्रोथ आपकी देखी गई थी। आ, you know जो एग्रीगेट एरिया था हमारा भाई, जो आपका क्या बोलते हैं पूरा का पूरा एरिया था, ठीक है, वो आपका कल्टीवेशन के अंडर तो आया, एग्रीगेटेड एरिया जो टोटल एरिया भाई हमारा अंडर कल्टीवेशन आपका थोड़ा पड़ा, लेकिन जो स्टेगनेशन एग्रीकल्चर सेक्टर में देखा गया वो खासकर इस वजह से था कि जो अलग-अलग तरह के लैंड सेटलमेंट सिस्टम यूज किए जा रहे थे कॉलोनियल गवर्नमेंट के द्वारा, उसकी वजह से हमारा एग्रीकल्चर कभी ग्रो नहीं कर पाया। अब इसमें जो खास अगर हम बात करेंगे तो एक सिस्टम आ जाता है जिसका नाम लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसको कहा जाता है जमींदारी सिस्टम, है ना। जमींदारी सिस्टम जो है ये आपका इम्प्लीमेंट किया गया था सबसे पहले बंगाल प्रेसिडेंसी में, ठीक है। इसमें इंडियन के प्रेजेंट डे के जो ईस्टर्न स्टेट्स आ जाते हैं वो काउंट कर लिए जाएंगे, लाइक हमारा बिहार का पार्ट हो गया, झारखंड का पार्ट हो गया, असम के थोड़े पार्ट शायद काउंट किए जा सकते हैं, बंगाल का पार्ट तो आ ही जाएगा, उड़ीसा का पार्ट आ गया।
तो यहाँ पर क्या था बेसिकली, जो एग्रीकल्चर सेक्टर के जितने भी प्रॉफिट आपके आते थे वो प्रॉफिट चले चले जाते थे जमींदारों के पास में, ठीक है, वो कल्टीवेटर्स के पास नहीं जाते थे, यानी कि जो खेती की जुताई कर रहे हैं जो खेत पे, उनके पास में उसका पैसा नहीं जाता था प्रॉफिट का। और बहुत सारे जो आपके जमींदार थे, ठीक है, and not just the colonial government, भाई सिर्फ कॉलोनियल गवर्नमेंट ही नहीं, उन्होंने आपकी खेती की यानी कि एग्रीकल्चर की कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए कुछ नहीं, ठीक है। यानी कि मेन इंटरेस्ट जो जमींदारों का था वो ये था कि भाई हमें तो बस रेंट कलेक्ट करना, सिर्फ रेंट को कलेक्ट करना है, इकोनॉमिक कंडीशंस कल्टीवेटर्स की क्या है इससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। इसकी वजह से बहुत ज्यादा माइसरी फैली, दुख दर्द फैला, सोशल टेंशन फैला भाई आपके कल्टीवेटर्स के दिलों और दिमाग, ठीक है। अब बहुत बड़े लेवल तक अगर हम देख लें तो ये जो टर्म्स थे भाई हमारे जो रेवेन्यू सेटलमेंट के, रेवेन्यू सेटलमेंट का सिस्टम भी मेरे ख्याल से आपने पढ़ा होगा, मॉडर्न हिस्ट्री में नहीं पढ़ा है तो देख लेना, मैंने इसको कवर किया था। तो जो रेवेन्यू सेटलमेंट के भाई हमारे टर्म्स थे ये भी रिस्पॉन्सिबल थे जमींदार के लिए इस तरह के मेथड्स को अडॉप्ट करने के लिए। कैसे मेथड्स को, इस तरह के जो एटीट्यूड जो जमींदारों के अंदर आ गया था कि भाई हमें तो रेंट कलेक्ट करना ही करना है, यानी कि इनको ये बोल दिया गया था कॉलोनियल गवर्नमेंट के द्वारा स्पेसिफाइड सम, यानी कि इतना पैसा तो भाई आपको हमें देना ही देना है, मतलब जमींदारों को भी तो उल्टा ब्रिटिश गवर्नमेंट को देना पड़ रहा है। अगर जमींदार आपका फॉर एग्जाम्पल उनको बोल दिया गया भाई इस साल तुम्हें एक लाख रुपए हमें देना है, अगर एक लाख रुपए जमींदारों ने क्या बोलते कॉलोनियल गवर्नमेंट को नहीं दिए तो उनकी जमींदारी खत्म कर दी जाएगी। तो उसके बदले में जमींदारों को भी ऐसा एटीट्यूड अपनाना पड़ा कि बाय हुक और बाय क्रुक हमें एक लाख रुपए इन सबसे कलेक्ट करना ही करना है, इनके ऊपर भी दबाव था, ठीक है। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीजें आ जाती है, like low level of technology. Technology का लेवल अभी भी देखा जाए तो इंडिया में बहुत जगह लो लेवल ही यूज किया जाता है, है ना, आपका प्रिमिटिव सबसिस्टेंस तरह की टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। लो लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी रहा, लैक ऑफ इरिगेशन फैसिलिटी रहा। अभी भी हम एग्रीकल्चर में मैंने आपको पढ़ाया था कि इंडिया की आ, क्या बोलते हैं एक मेजर पॉपुलेशन जो है वो अभी भी मानसून पे बेस्ड रहती है, इरिगेशन फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है, ठीक है। लैक ऑफ इरिगेशन फैसिलिटीज के साथ साथ आपके नेग्लिजिबल आ जाते हैं fertiliser, negligible use of fertiliser भी आ जाता है। वैसे मैं इसकी आप लोगों को स्लाइड्स अवेलेबल करा दूंगा, आप स्लाइड ले लेना इसकी, ठीक है। तो नेग्लिजिबल यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स वगैरह था, ये सब मिला जुला के, इन सब ने मिला जुला के भाई फार्मर्स की जो प्लाइट थी, उनके जो दुख दर्द था उसको बढ़ा दिया और उससे हमारी एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी और भी लो लेवल पे पहुंच, ठीक है। लेकिन अब कुछ एविडेंसेस आपको मिलते हैं कि भाई कुछ कैश क्रॉप्स थी जिनको बाजार में बेचा जाता था, इनका एक हायर यील्ड यानी कि हायर प्रोडक्शन देखा गया है। ऐसे कुछ एग्जांपल्स आपको आते हैं सर्टेन एरियाज में कंट्री में, ठीक है। ये क्यों था? ये भाई हमारी एग्रीकल्चर के कमर्शियलाइजेशन की वजह से था, ठीक है। लेकिन इसकी वजह से फार्मर्स की इकोनॉमिक कंडीशंस में कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुई। इंस्टेड मतलब सीधी सी बात थी कि भाई पहले वो फूड क्रॉप्स आपकी प्रोड्यूस करते थे, यानी कि ऐसी क्रॉप्स प्रोड्यूस करते थे जिनसे भाई हम लोग उनको कंज्यूम करते थे, लेकिन अब फूड क्रॉप्स की जगह कई जगह पर उन्होंने कैश क्रॉप्स प्रोड्यूस करनी स्टार्ट कर दी। जैसे नील की खेती होती थी कई जगह ना, इंडिगो प्लांटेशन होता था। तो भाई ये जो आपकी कैश क्रॉप्स थी इनको ब्रिटिश गवर्नमेंट आपके घरों में मतलब बैक होम ब्रिटिश ब्रिटेन में दोबारा यूज किया करती थी। कुछ प्रोग्रेशन आपको प्रोग्रेस वगैरह इरिगेशन वगैरह में देखने को मिले हैं, लेकिन इंडिया का जो एग्रीकल्चर था उसमें आपकी बहुत सारी नई नई चीज़ें होनी थी। जैसे पहाड़ी इलाकों में टेरेसिंग होनी चाहिए थी गली इरोजन को रोकने के लिए, फ्लड कंट्रोल के मेजर्स आपके बिहार जैसे इलाकों में जहाँ पर फ्रीक्वेंट फ्लड आते थे वहाँ होने चाहिए थे, ड्रेनेज यानी कि पानी की निकासी की प्रॉपर व्यवस्था होनी चाहिए थी, और उसके साथ साथ पानी के अंदर से डिसैलिनेशन भी होना चाहिए था, सॉरी मिट्टी के अंदर से, है ना, वो सब होना था, वो सब नहीं हुआ। एक स्मॉल सेक्शन ऑफ फार्मर्स जो था उन्होंने अपने क्रॉपिंग पैटर्न को चेंज किया, है ना, उन्होंने फूड क्रॉप से कैश क्रॉप्स या फिर कमर्शियल क्रॉप्स की तरफ अपना रुख मोड़ा। लेकिन जो लास्ट सेक्शन था हमारे टेनेंट्स का, जो छोटे छोटे फार्मर्स वगैरह थे, शेयर क्रॉपर्स जो थे, जो बटाई पर आपकी खेती वगैरह करते थे, उनके पास ना तो रिसोर्सेज थे, ना ही टेक्नोलॉजी थी, ना ही इंसेंटिव था कि भाई वो एग्रीकल्चर में इन्वेस्ट करें, है ना। भाई जब आपको पूरा प्रॉफिट दिया ही नहीं जा रहा है तो आपके पास इंसेंटिव क्या रहेगा। लोग अलग अलग जगह काम करते हैं, सेल्स में काम करते हैं, सेल्स में काम करते हैं तो उनको इंसेंटिव मिलता है, भाई इतनी सेल्स करोगे तो इतना तुम्हें पैसा जो है मिलेगा। तो जब इंसेंटिव ही नहीं रहेगा तो बंदे के पास कोई मोटिव ही नहीं रहेगा सेल्स करने का। तो सेम चीज़ भाई यहाँ पर। अब अगर हम इंडस्ट्रियल सेक्टर की तरफ बात करें तो एग्रीकल्चर के साथ साथ मैन्युफैक्चरिंग में भी इंडिया ने एक अच्छा खासा इंडस्ट्रियल बेस जो है वो नहीं बना पाया। हमारा इंडस्ट्रियल बेस प्रॉपर तरीके से डेवलप नहीं हुआ, ठीक है, ये कॉलोनियल गवर्नमेंट के अंडर ही हुआ। हमारी कंट्री की जो वर्ल्ड फेमस हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी वो भी डिक्लाइन कर गई, ठीक है, और उसके साथ साथ कोई करस्पॉन्डिंग मॉडर्न इंडस्ट्रियल बेस खड़ा ही नहीं किया गया, ना ही उसको अलाउ किया गया, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा उसको अलाउ ही नहीं किया गया हमारी मॉडर्न इंडस्ट्रीज को खड़े होने के लिए, क्योंकि उनका कहना था भाई अगर यहाँ पर इंडस्ट्रीज आ गई तो फिर हमारे हमारे फ्रेश प्रोडक्ट्स को कौन पूछेगा, ठीक है। प्राइमरी मोटिव कॉलोनियल गवर्नमेंट का इतना था कि भाई सिस्टमेटिकली डी इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी है इंडिया की, ठीक है, ये प्रोसेस आपका कहलाता है डी इंडस्ट्रियलाइजिंग, ठीक है। तो ये डी इंडस्ट्रियलाइजिंग इंडिया की की गई, इसके उनके दो रीजंस थे। पहला रीजन या इंटेंशन उनका ये था कि इंडिया को सिर्फ एक एक्सपोर्टर के तौर पे तब्दील कर देना है कि भाई आप सिर्फ रॉ मटेरियल्स को एक्सपोर्ट करोगे, आप सिर्फ रॉ मटेरियल्स को बाहर भेजो, ठीक है। पहला तो उनका ये सिस्टम था। For the upcoming modern industries in Britain, Britain में जो मॉडर्न इंडस्ट्रीज लगी हुई है आप सिर्फ उनके लिए रॉ मटेरियल्स भेजने का काम करोगे। सेकंड काम इनका ये था कि इंडिया को एक मार्केट के तौर पे बदल देना है। इंडिया भाई हमारा मार्केट होगा, हमारे जो फिनिश्ड प्रोडक्ट्स हैं जो ब्रिटेन में बन के तैयार हुए हैं वही फिनिश्ड प्रोडक्ट्स हम इंडिया में खपाएं, ठीक है। सिंपल सी बात थी भाई इनकी, ये इनका बेसिक सा काम था ताकि वो कंटिन्यूड एक्सपेंशन कर सके, मैक्सिमम एडवांटेज अपनी होम कंट्री ब्रिटेन को पहुंचा सके।
अब इस पूरे इकोनॉमिक सिनेरियो में अगर हम देखा जाए तो इंडिजीनियस हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज जो है उनका डिक्लाइन तो हुआ ही हुआ है, उससे भाई आपकी अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या जो है वो इंडिया में जनरेट हो गई, बहुत तगड़ा अनएम्प्लॉयमेंट खड़ा हो गया, ठीक है। और इसके साथ साथ जो इंडियन कंज्यूमर मार्केट है उसके तौर पे ब्रिटेन को एक ऐसा मार्केट मिल गया जिनके पास में आपका लोकली मेड गुड्स अवेलेबल नहीं थे। हमारे खुद के लोकली मेड गुड्स हमें अवेलेबल नहीं हो रहे थे, हमें डिपेंड करना पड़ रहा था ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास। और ये जो डिमांड आपकी हो रही थी, जो मार्केट में जनरेट हो रही थी, इसको कैसे पूरा किया गया? इसको पूरा किया गया चीप मैन्युफैक्चर्ड गुड्स के द्वारा। जो सस्ता मैन्युफैक्चर्ड गुड्स आपके ब्रिटिश गवर्नमेंट में बन रहे थे उनको इंपोर्ट करके इंडिया लाया गया। तो मतलब दो तरफा मार हमारे ऊपर पड़ रही। अब यहाँ अगर हम देखें ओवरऑल, क्या बोलते हैं, second half of the nineteen century में मॉडर्न इंडस्ट्रीज जो है वो इंडिया में जड़ें जमाने लगी, लेकिन प्रोग्रेस आपकी बहुत बहुत स्लो थी, ठीक है। इनिशियली ये जो डेवलपमेंट था ये आपका कॉटन और जूट टेक्सटाइल मिल्स तक ही सीमित रहा। जैसे अगर हम कॉटन टेक्सटाइल मिल्स की बात करें तो कॉटन टेक्सटाइल मिल्स मेनली आपकी इंडियंस के द्वारा डोमिनेटेड थी, है ना। इनको जो है इंडिया के जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वही डोमिनेट कर रहे थे और ये western part of the country में ज़्यादा आपकी दिखी, खासकर महाराष्ट्र और गुजरात के एरियाज में जो कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी में आते थे। जबकि ये जो आपकी जूट टेक्सटाइल मिल्स हैं ये आपकी फॉरेनर्स के द्वारा डोमिनेटेड थी, यानी कि खासकर यूरोपियंस के द्वारा डोमिनेटेड थी, और ये आपके ईस्टर्न पार्ट यानी कि बंगाल प्रेसिडेंसी के आसपास इसका ज़्यादा डेवलपमेंट देखा गया। ये नारायणगंज तो भाई आपका बांग्लादेश में आ जाता है शायद, ठीक है। फिर उसके बाद में सब्सिक्वेंटली स्टील इंडस्ट्रीज है धीरे भाई हमारे सामने आने लगी। ट्वेंटी सेंचुरी की स्टार्टिंग में देखा जाए भाई आपका टिस्को जो है, टिस्को का नाम आपने सुना ही होगा, Tata iron and steel company 1907 में उसकी स्थापना की गई। कुछ और industries like sugar, cement, paper वगैरह ये भी सामने हमने आने लगी, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, यानी कि आज़ादी के थोड़ा सा टाइम पहले, ठीक है। कोई कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज जो है वो इंडिया में आपकी बहुत ज़्यादा नहीं डेवलप हुई ताकि इंडिया में फर्दर इंडस्ट्रियलाइजेशन किया जा सके। अब ये कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज कौन सी होती हैं भाई? तो कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज यानी कि वो इंडस्ट्रीज जो कि आपके मशीन टूल्स प्रोड्यूस करती है, मशीन टूल्स प्रोड्यूस करती हैं, है ना, जिसकी वजह से आपके ऐसे आर्टिकल्स प्रोड्यूस किए जाते हैं जो कि हमें कंजप्शन के लिए ज़रूरी होते हैं। तो मशीन टूल्स प्रोड्यूस करने की हमारे पास कोई इंडस्ट्रीज नहीं थी। कुछ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आपकी इधर उधर जो बनाई गई थी वो आपकी कोई सब्स्टिट्यूट नहीं थी, है ना, कि भाई आपका जो होल सेल डिस्प्लेसमेंट हुआ है कंट्री के ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज का, उनके सब्स्टिट्यूट के तौर पे ये थोड़ी बहुत जो भी हमारी इंडस्ट्रीज आ रही थी वो सब्स्टिट्यूट के तौर पे काउंट नहीं की जा सकती थी। फर्दर मोर देखा जाए तो जो ग्रोथ रेट थी भाई हमारे नए इंडस्ट्रियल सेक्टर की और उसके जो कंट्रीब्यूशन था भाई हमारा टोटल जीडीपी में यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में, और प्लस हमारा जीवीई में, ग्रॉस वैल्यू एडेड में, ये भाई बहुत कम था। दूसरा सिग्निफिकेंट ड्रॉबैक हमारी नई इंडस्ट्रियल सेक्टर का ये था कि भाई इनका जो एरिया ऑफ ऑपरेशन था वो बहुत ही सीमित था, यानी कि लिमिटेड एरिया ऑफ ऑपरेशन था इनका, ठीक है। पब्लिक सेक्टर का भी लिमिटेड एरिया ऑफ ऑपरेशन था। पब्लिक सेक्टर सिर्फ आपकी railways, power generation, communication, port और आपकी कुछ डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स तक ही सीमित। फिर अगर हम बात कर लेते हैं फॉरेन ट्रेड की बात करें तो आपको पता है कि इंडिया एक इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग नेशन रहा है एंशिएंट टाइम्स। चोलों के टाइम से देखा जाए या फिर अगर मगध साम्राज्य यानी कि महाजनपदों के टाइम से देखा जाए तब से भी इंडिया एक ट्रेडिंग नेशन के तौर पे जाना जाता रहा है। हम आपके सी रूट्स के साथ साथ लैंड रूट से भी रोम, पर्शिया, मेसोपोटामिया तक अपना सामान पहुंचाते रहे, ठीक है। लेकिन कमोडिटी प्रोडक्शन की जो रिस्ट्रिक्टिव पॉलिसीज लगाई गई ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, ट्रेड और टैरिफ की जो रिस्ट्रिक्टिव पॉलिसीज लगाई गई हैं आपकी कॉलोनियल गवर्नमेंट के द्वारा, उससे हमारे इंडिया के फॉरेन ट्रेड के स्ट्रक्चर, कंपोजिशन और वॉल्यूम में बहुत ज़्यादा चेंज आया, ठीक है। यानी कि मैंने आपको बता दिया इंडिया एक्सपोर्टर के तौर पे बदल के रह गया। प्राइमरी प्रोडक्ट्स को इंडिया भेजा जाता था बाहर, जैसे कि आपका रॉ सिल्क हो गया, ये हम बाहर भेजते थे। रॉ सिल्क के साथ साथ कॉटन भी हम बाहर भेजते थे, वुल भी हम बाहर भेजते थे, शुगर भी हम बाहर भेजते थे, इंडिगो यानी कि नील और उसके साथ साथ जूट को भी बाहर भेजने का काम किया जाता। और फिनिश्ड कंज्यूमर गुड्स हमारे पास आ जाते थे, लाइक कॉटन के जो टेक्सटाइल हो गए, जूट के जो भाई आपके प्रोडक्ट्स हो गए वो आ जाते थे, ठीक है। सिल्क के जो प्रोडक्ट्स हो गए, वुलन के जो आपके प्रोडक्ट्स हो गए वो भी हमें मिल जाते थे। और कैपिटल गुड्स में लाइट मशीनरी आ जाती है जो कि ब्रिटेन में प्रोड्यूस की जाती थी, वो हमें मिलती थी, ठीक है। तो सारे प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए देखा जाए तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक एका दिया था मोनोपोली इंडिया के एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स पे। इंडिया से बाहर क्या जाएगा और इंडिया के अंदर क्या आएगा, इस पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक मोनोपोली। क्या हुआ कि इंडिया का मोर देन हाफ ऑफ जो फॉरेन ट्रेड था वो ब्रिटेन तक ही सीमित था और बाकी का जो था वो कुछ और कंट्रीज तक अलाउ कर दिया गया था, जैसे कि चाइना के साथ अलाउ कर दिया गया था, सीलोन यानी कि जो उस टाइम का श्रीलंका था उस तक अलाउ कर दिया गया था, और पर्शिया यानी कि ईरान जो है यहाँ तक भी आपका अलाउ कर दिया गया था। फिर भाई यहाँ पर जब सुएज कैनाल की ओपनिंग हुई तो सुएज कैनाल की वजह से आपका ब्रिटिश कंट्रोल इंडिया के फॉरेन ट्रेड पे और ज्यादा आपका बढ़, ठीक है। अब देखो अगर हम ट्रेड सुनो तो सुएज कैनाल की बात करें तो आपको पता है कि ये जो सुएज कैनाल है ये एक आर्टिफिशियल वाटरवे है जो कि आपका नॉर्थ से लेके साउथ तक आता है across the isthmus of Suez in north eastern Egypt, ठीक है। ये आपका पोर्ट सेड को कनेक्ट करता है, ऊपर से देखा जाए तो ये पोर्ट सेड को कनेक्ट करता है जो कि आपका मेडिटेरियन सी में आता है, वहां से इसको करता है गल्फ ऑफ सुएज से जो कि आपकी रेड सी के अंदर आ जाती है, ठीक है। अब ये कैनाल क्या करते हैं, ये कैनाल एक डायरेक्ट ट्रेड रूट देती है शिप्स के लिए जो कि आपके यूरोप से आ रहे हैं। यूरोप से और अमेरिकन पोर्ट से जो आपके शिप्स आ रहे हैं उनको डायरेक्ट साउथ ईस्ट एशिया और साउथ एशिया तक पहुंचाती है, ईस्ट अफ्रीका के आसपास पहुंचाती है, ठीक है। इनको मतलब पहले ऐसे अफ्रीका के पास से घूम के जाने की जरूरत पड़ती थी, केप ऑफ गुड होप वाला रूट लिया जाता था जो कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग था, ठीक है। लेकिन अब उन्होंने जब सुएज वाला कैनल वाला रूट ले लिया तो इसकी ओपनिंग 1869 में हुई, उसकी वजह से कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन तो आपकी कम हो ही गई और इंडिया के साथ साथ साउथ ईस्ट एशिया के जो मार्केट्स थे उनकी एक्सेस भी बहुत ज़्यादा ईजी हो गई। Back to the foreign trade, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स इंडिया के फॉरेन ट्रेड का कॉलोनियल पीरियड के दौरान जो देखा गया वो था generation of a huge export surplus, यानी कि हमने एक्सपोर्ट सरप्लस तो काफ़ी ज़्यादा जनरेट किया, हमने सामान बाहर बहुत भेजा, उसकी वजह से हमने पैसा बहुत कमाया, लेकिन ये जो सरप्लस था इससे हमारी देश की इकोनॉमी पे कुछ खास फर्क पड़ा नहीं। क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि बहुत सारी एसेंशियल कमोडिटीज लाइक हमारी फूड ग्रेन्स आ जाती हैं, फूड ग्रेन्स के साथ क्लॉथ्स कपड़े आ जाते हैं, केरोसिन वगैरह आ जाता है, ये आपकी हम लोगों के लिए काफ़ी स्कार्स थे, ठीक है। ये आपकी एसेंशियल कमोडिटीज में आ जाती हैं, ये हम लोगों के लिए तो भाई काफ़ी क्या बोलते हैं स्कार्सली अवेलेबल थे, हम लोगों के लिए ज़्यादा अवेलेबल नहीं, ठीक है। अब क्यों अवेलेबल नहीं थे भाई हम लोगों के लिए डोमेस्टिक मार्केट में, ठीक है, क्योंकि आपको पता है भाई क्योंकि इनका यूज ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा था। ये जो एक्सपोर्ट सरप्लस थे भाई, इसकी वजह से इंडिया में किसी भी तरह का फ्लो ऑफ गोल्ड या सिल्वर नहीं आया, किसी तरह का सॉरी गोल्ड और सिल्वर जो है इसका फ्लो इंडिया में नहीं हुआ। ये जो आपका एक्सपोर्ट सरप्लस था इसको यूज किया गया ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा जो अलग अलग ऑफिसेज सेटअप किए गए थे, है ना, उनके लिए, प्लस जो इनके एक्सपेंसेस होते थे वॉर पे, you know ये जो युद्ध लड़ रहे थे अलग अलग जगह, अफगानिस्तान के साथ लड़ाई लड़ रहे थे, नेपाल के साथ, बर्मा के साथ में, और भी बहुत जगह इनकी लड़ाइयाँ जो चल रही थी उनके साथ में जो भी इनके खर्चे हो रहे थे, ये सारे के सारे खर्चे इंडिया के ब्याह पर जा रहे थे, ठीक है। तो भाई ये दिक्कत आ रही थी, यानी कि इंडिया की ड्रेन वेल्थ का ड्रेन हो रहा था प्रॉपर तरीके से, ये सिस्टम यहाँ चल रहा था। अब अगर हम डेमोग्राफिक कंडीशन की बात करते हैं तो देखो भाई आ, बहुत सारी डिटेल्स ब्रिटिश इंडिया की पॉपुलेशन के बारे में हमें देखने को मिलती है, वो सारी आपकी कलेक्ट की गई प्रॉपर 1881 के द्वारा। प्रॉपर आंसर यही है, एनसीईआरटी के हिसाब से 1872 का आंसर भी आपके ऑप्शन में आता है, capf में ये क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन 1872 is not the correct answer. उस टाइम पे जो भाई आपका सेंसस किया गया था वो पूरा नहीं था, प्रॉपर नहीं था, मेथोडोलॉजीज में कहीं ना कहीं लैक कर रहा था। तो आपका जो 1881 में जो आपका सेंसस किया गया उसको पहला प्रॉपर माना जाता है, ठीक है। लेकिन इसमें भी बहुत सारे लिमिटेशंस थे। इसमें इंडिया की पॉपुलेशन ग्रोथ के बारे में काफ़ी जो है अनइवननेस जो है वो बताई गई है, ठीक है। सब्सिक्वेंटली हर 10 साल पे, हर 10 साल पे आपका एक सेंसस ऑपरेशंस जो है वो कैरी आउट किए गए। 1921 से पहले इंडिया जो है वो आपका फर्स्ट स्टेज में लाए कर, ठीक है। देखो ये आपने ह्यूमन ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, आ, मेरे ख्याल से ये मैंने ज्योग्राफी में शामिल नहीं किया था, ये बाद में शामिल किया था। फर्स्ट स्टेज वही हमारी डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की आ जाती है, वो आपकी 1921 तक आ जाती है, ठीक है। इसके बाद आपका 1921 से लेकर 1951 तक आपकी सेकंड स्टेज आती है। उसके बाद 1951 से लेकर 1980s तक हमारी थर्ड स्टेज आती है, and so on, fourth stage and so on आती है, ठीक है। तो ये जो सेकंड स्टेज है भाई डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की, ये आपकी 1921 के बाद में स्टार्ट हुई, लेकिन ना तो टोटल पॉपुलेशन इंडिया की और ना ही रेट ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ आपकी इस टाइम पे हाई थी, यानी कि कंसिस्टेंट थी। क्यों कंसिस्टेंट थी? वर्ल्ड वॉर वन की वजह से, फिर वर्ल्ड वॉर टू हो गया, बहुत सारे अकाल वगैरह भी इस टाइम पे पड़े हैं, तो बहुत सारे सोशल डेवलपमेंट इंडिकेटर्स भी इस टाइम पे इंकरेजिंग नहीं हुआ करते, ठीक है। ओवरऑल जो भाई हमारी पढ़ाई लिखाई का लेवल था, जो हमारा लिटरेसी लेवल था, वो आपका 16% से भी कम हुआ करता था। और इसमें से भी फीमेल का अगर हम परसेंटेज देखें तो वो तो आपका 7% से कम हुआ करता था। शायद यही एक वजह थी कि लोग समझते थे कि अहिंसा से आज़ादी मिल जाएगी, ठीक है। पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ जो थी वही आपकी पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ भी या तो अनअवेलेबल थी मेजर चंक्स ऑफ पॉपुलेशन को, या फिर अवेलेबल थी तो वो हाईली इनएडिक्वेट। अब अगर हम फर्दर बात कर लेते हैं आ, मतलब बाकी कंडीशंस की, तो फिर इस इन सब की वजह से क्या होता था कि जो आपकी वाटर और एयर बॉर्न डिसीज होती थी, जो गंदे पानी की वजह से होती थी, गंदी हवा की वजह से होती थी, ऐसी जो बीमारियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रिवेलेंट हुई और उसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा मरने लगे, ठीक है। यानी कि अगर आप ओवरऑल मॉर्टेलिटी रेट की तरफ देखें, ओवरऑल मॉर्टेलिटी रेट यानी कि मृत्यु दर बहुत ज़्यादा हाई थी, खासकर आपकी जो इन्फेंट के मरने की दर थी, मॉर्टेलिटी रेट थी, वो और भी ज़्यादा हाई थी। यानी कि हर थाउजेंड में से 218 बच्चे तो मर ही जाते थे। आज से कुछ साल पहले की ही बात ले लीजिए आप, हर घर में तकरीबन 10-12 बच्चे पैदा किए जाते थे, जिसमें युवा अवस्था तक आपके सिर्फ 2 से 3 बच्चे ही पहुंच पाते थे। ये सोच के इतने सारे बच्चे किए जाते थे क्योंकि उनको पता था कि इतनी ज़्यादा बीमारियां हैं, ट्यूबरकुलोसिस है, कहीं कुछ है, कहीं कुछ है, लोग ज़्यादा नहीं जी पाते थे। इसीलिए कई लोग जो नॉस्टैल्जिया में रहते हैं ना कि भाई पुराना टाइम बहुत अच्छा था, सब कुछ ऐसा था वैसा था, उन सबसे बोला कि भाई रियलिटी से बाहर निकलो, आपके कितने भाई बहन जिंदा रहे हैं, नहीं रहे हैं, बहुत कम रहे। तब आपकी इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट जो लोग हॉस्पिटल्स तक ही नहीं पहुंच पाते थे, भाई हॉस्पिटल्स की फैसिलिटीज नहीं थी, 218 हर थाउजेंड में बच्चे मर जाते थे। अभी की अगर आप देखेंगे तो वो 33 या 30 के आसपास पहुंच चुकी है, हर थाउजेंड में से सिर्फ इतने की मृत्यु होती है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बहुत आपकी कम थी, यानी कि जीवन जीने की जो आपकी पूरी एज थी वो आपकी 32 इयर्स आ जाती थी। अभी की अगर आप बात करें तो 70.62 इयर्स आ जाती है जो रिसेंट का डेटा है। अभी मॉडर्न मेडिकल एवोल्यूशन की वजह से आपको ज़्यादा लंबे टाइम तक जीवित रखा जा सकता है और मेरे ख्याल से ये आपकी बढ़ जाएगी बाद के टाइमों में। पहले सिर्फ 32 साल की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी वो हुआ करती, ठीक है। तो रिलायबल डेटा की एब्सेंट में ये स्पेसिफाई कर पाना बहुत मुश्किल है कि भाई किस हद तक गरीबी फैली हुई थी, लेकिन सीधा सा सिंपल जवाब जो हमें मिलता है वो ये कि गरीबी बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट थी इंडिया में कॉलोनियल पीरियड में, और उसकी वजह से इंडिया की पॉपुलेशन प्रोफाइल और भी ज़्यादा खराब हुई। अब अगर हम ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर की बात करें, काम धंधों की बात करें, तो कॉलोनियल पीरियड के दौरान जो ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर था इंडिया का, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्किंग पर्सन्स, ये जो वर्किंग पर्सन्स हैं, है ना, काम करने योग्य जो जनसंख्या है वो अलग-अलग इंडस्ट्रीज और सेक्टर्स में भाई किस तरह से फैले, यानी कि उसमें बहुत कम चेंजेस देखने को मिले। अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर की ही बात कर लेते हैं, चलिए एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर आपका लार्जेस्ट वर्कफोर्स पाया गया है, सबसे ज़्यादा, ठीक है, तकरीबन 70 से लेके 75% तक। जबकि हमारा जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है और मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ जो हमारा सर्विस सेक्टर है, इनके अंदर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका 10% और सर्विस सेक्टर में तकरीबन 15 से 20% का ही कंट्रीब्यूशन देखा गया। एक दूसरा एस्पेक्ट यहाँ पर आता है ग्रोइंग रीजनल वेरिएशन। एक रीजन से दूसरे रीजन में जो डिस्पैरिटीज थी, यानी कि मद्रास प्रेसिडेंसी की अगर हम बात करें, मद्रास प्रेसिडेंसी में अभी आजकल के भाई आपके तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक वाला रीजन आ जाता है, और उस बाद ऊपर की तरफ देखेंगे तो वहां पर बॉम्बे और बंगाल, ये बॉम्बे साइड और बंगाल इस साइड आ जाता है। यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा डिक्लाइन देखने को मिला ऐसी वर्कफोर्स में जो कि एग्रीकल्चर पे डिपेंड कर रही थी, है ना। यानी कि एक स्पेसिफिक हमें इंक्रीज देखने को मिला है मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज सेक्टर में, लेकिन जो एग्रीकल्चर के अंदर वर्कफोर्स थी उसके अंदर भी आपका एक इंक्रीज देखने को मिला। कौन कौन सी जगह पर? कुछ स्टेट्स आ जाते हैं जैसे कि उड़ीसा, राजस्थान और पंजाब वगैरह। फिर अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो भाई देखो इसमें तो मेजर चीजें आपको पता ही है, फिर भी मैं बताता हूँ। कॉलोनियल रिजाइन के दौरान बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि आ जाता है रेलवे, ठीक है, पोर्ट्स, वाटर ट्रांसपोर्ट की बात कर लें हम, ये वाटर वाटर ट्रांसपोर्ट भी आ जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। इसके साथ साथ पोस्ट, पोस्टल चीजें आ जाती हैं, टेलीग्राफ, इन सब का अच्छा खासा डेवलपमेंट हुआ। लेकिन रियल मोटिव क्या था डेवलपमेंट का? भाई हम लोगों को बेसिक एमिनिटीज प्रोवाइड कराना इसका रियल क्या बोलते हैं मोटिव नहीं हुआ करता था, ठीक है। रियल मोटिव हुआ करता था आपके वेरियस इंटरेस्ट को फुलफिल करना। रोड्स को बनाया गया, क्यों बनाया गया भाई रोड्स को? आपकी रोड्स को आपका बनाया गया ताकि आपके आर्मी को मोबिलाइज किया जा सके इंडिया के अंदर ही अंदर, रॉ मटेरियल को गांव से ले जा सके, ले जाया जा सके रेलवेज के पास, नियरेस्ट पोर्ट के पास, और वहां से इंग्लैंड या फिर दूसरी फॉरेन डेस्टिनेशन पे भेजा सके।
Acute shortage all weather roads, यानी कि ऐसी रोड जो भाई हमेशा हर सीजन में काम में आ सके, ऐसी रोड्स आपकी रूरल एरियाज में रेनी सीजन के दौरान होती नहीं थी। Rural areas all the time आपके कट ऑफ रहते थे, ठीक है। तो नेचुरली क्या होता था कि यहाँ के जो लोग होते थे उनको नेचुरल कैलामिटीज, फेमाइंस वगैरह इन सब दिक्कतों से जूझना पड़ता था। फिर ब्रिटिशर्स ने रेलवेज को इंडिया में 1850s में इंट्रोड्यूस किया। One of the most important contributions माना जाता है उनका, ठीक है। इंडियन इकोनॉमी को रेलवेज ने दो तरीके से अफेक्ट किया। पहला तो ये आता है कि अब लोग जो है वो लंबी दूरी की यात्राएं करने लगे थे, लॉन्ग डिस्टेंस जो ट्रैवल थी वो लोग आपकी ट्रैवल करने लगे थे। इससे ज्योग्राफिकल और कल्चरल बैरियर्स तोड़े जा सके, यानी कि भाई अब असम का बंदा राजस्थान जा रहा है, कश्मीर का बंदा तमिलनाडु जा रहा है, मध्य प्रदेश का बंदा बंगाल जा रहा है, तो यानी कि लंबी लंबी डिस्टेंसेस की ट्रैवल होने लगी थी। लोग कल्चरल बैरियर्स और ज्योग्राफिकल बैरियर से बाहर जाने लगे थे। और दूसरी तरफ इससे क्या हुआ भाई, आपका कमर्शियलाइजेशन भी हुआ। कमर्शियलाइजेशन कैसे हुआ भाई? कमर्शियलाइजेशन आपका कुछ ऐसे हुआ कि एग्रीकल्चर जो है भाई, हमारा एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स थे या बाकी प्रोडक्ट्स थे वो आपके इधर से उधर और ज़्यादा तेजी से भेजे जाने लगे, जिससे हमारी जो गांव की इकोनॉमीज थी वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होने लगी, क्योंकि लोग अब स्टोर कम के कम कर रख, कम रखने लगे, उनको बाहर ज़्यादा भेजने लगे, ठीक है। जो इंडिया का एक्सपोर्ट का वॉल्यूम था वो आपका एक्सपेंड हो गया, लेकिन उसका बेनिफिट इंडियन लोगों को नहीं मिला। सोशल बेनिफिट्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो रेलवेज के इंट्रोडक्शन से सोशल बेनिफिट तो मिले हैं इंडिया वाले लोगों को, लेकिन वो अगर इकोनॉमिक लॉस के कंपेरिजन में देखें तो फिर वो हमेशा ज़्यादा बैठते हैं। फर्दर रोड्स और रेलवेज के डेवलपमेंट के साथ साथ कॉलोनियल जो रिजाइम था उन्होंने कुछ आपके इनलैंड ट्रेड को बढ़ाने के लिए आपके सी लेन्स जो रहती हैं, कुछ कैनाल्स वगैरह होती हैं, उनको भी डेवलप करने का सोचा, लेकिन जो रिजल्ट थे वो काफ़ी हद तक सेटिस्फैक्ट्री नहीं थे। इनलैंड वाटरवेज में देखा जाए तो वो अनइकोनॉमिकल साबित हुई, जैसे कि भाई आपकी उड़ीसा कोस्ट की कैनाल वगैरह हो जाती है, इनको गवर्नमेंट ने बहुत ह्यूज खर्चे पे बनाया था, लेकिन फिर भी ये रेलवेज के साथ कम्पीट करने में पीछे रह गई और फिर धीरे धीरे इसको अल्टीमेटली अबेंडन कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या ओवरऑल अगर हम देखें तो जो एक्सपेंसिव सिस्टम आपका इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ का इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया है ना, ये भी आपका बेसिकली लॉ एंड ऑर्डर के लिए बनाया गया था, है ना। आपको अगर याद होगा, जिसने भी एटीन फिफ्टी सेवन के बारे में पढ़ा होगा, तो 1857 में जो हमारे क्रांतिकारी थे वो लोग पीछे इसीलिए रह गए क्योंकि कोऑर्डिनेशन नहीं हो पा रहा था सेनाओं के बीच में, एक जगह से दूसरी जगह। क्यों नहीं हो पा रहा था? क्योंकि हमारे पास इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ की फैसिलिटी नहीं, जबकि East India Company electric telegraph की फैसिलिटी का यूज करके आराम से एक जगह से दूसरी जगह संदेश पहुंचा रही थी, है ना। वो प्रॉपर तरीके से कोऑर्डिनेट कर रहे थे कहाँ पर आर्मी डिप्लॉय करनी है, कहाँ पर जरूरत है वगैरह वगैरह, ये सारा का सारा काम हो रहा था, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हमारी पोस्टल सर्विस आ जाती, ठीक है, पोस्टल सर्विस की अगर हम बात करें दूसरी तरफ तो इसने एक यूजफुल पब्लिक पर्पस तो आपका you know सर्व किया, लेकिन फिर भी ये भी काफी हद तक इनएडिक्वेट रही जब तक इंडिया इंडिपेंडेंस हासिल कर पाती, स्वतंत्रता हासिल कर पाती। ये जो 200 सालों का आपका लंबा ब्रिटिश रूल था, इसने काफी ज्यादा इफेक्ट इंडिया के इकोनॉमी के सारे एस्पेक्ट्स पर दिखाया। एग्रीकल्चर सेक्टर जो है भाई, यहाँ पर हमारा लेबर सरप्लस था, ज्यादा मजदूर थे, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा था, है ना, और प्रोडक्टिविटी भाई काफी ज्यादा कम थी। इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात करें तो इंडस्ट्रियल सेक्टर को मॉडर्नाइजेशन चाहिए था, डाइवर्सिफिकेशन चाहिए था, कैपेसिटी बिल्डिंग चाहिए थी और पब्लिक इन्वेस्टमेंट की डिमांड भी थी। फॉरेन ट्रेड जो है भाई हमारा, वो तो भाई ब्रिटेन के इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के लिए बनाया गया था। इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज की बात की जाए जिसमें रेलवे नेटवर्क, इन सब में अपग्रेडेशन चाहिए था, एक्सपेंशन चाहिए था, पब्लिक ओरिएंटेशन के हिसाब से बनाया चाहिए था। अभी तक जो आपका रेलवे था वो पब्लिक एक्सपेंशन की वजह से नहीं, वो आपका बेसिकली बनाया गया था ज़्यादा माल की ढुलाई करने के लिए। बहुत ज़्यादा पॉवर्टी थी, बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट था और उसकी वजह से पब्लिक इकोनॉमिक पॉलिसी ऐसी चाहिए थी कि भाई लोगों का वेलफेयर किया जा सके। इन अ नटशेल अगर ओवरऑल हम बात करें तो सोशल और इकोनॉमिक चैलेंजेस हमारे देश के सामने बहुत ज़्यादा थे। ठीक है, अब कल वाले लेक्चर में हम इंडियन इकोनॉमी को 1950s से लेके 1990s के बीच में देखेंगे कि भाई इस टाइम, इस समय हमारी इकोनॉमी पे क्या असर पड़ा, किस किस तरह के इकोनॉमिक सिस्टम्स आपके होते हैं, हम उनकी बात भी कर लेंगे। मिक्स्ड इकोनॉमी, कम्युनिज्म, सोशलिज्म और कैपिटलिज्म की बात कर लेंगे। प्लान एग्जैक्टली क्या होता है, ग्रोथ क्या होती है, ठीक है, इसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं, मॉडर्नाइजेशन, सेल्फ रिलायंस, इक्विटी, इन सबको बात करेंगे। एग्रीकल्चर की भी बात कर लेंगे भाई हम अभी तक हमारे एग्रीकल्चर का क्या सिनेरियो रहा है, ग्रीन रिवोल्यूशन की बात भी करेंगे। इन सब टॉपिक्स की हम बात करेंगे, सब्सिडीज वगैरह ये सब आ जाएगी। और फिर उसके बाद में हम इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन की बात खत्म करेंगे और फिर उसके बाद में उसके बाद का जो नेक्स्ट हमारा लेक्चर रहेगा उसमें हम एलपीजी रिफॉर्म्स की बात करेंगे। ठीक है, एक बार में एक ही टॉपिक लेंगे और अच्छे से इसको खत्म करेंगे। इकोनॉमिक्स की पूरी सीरीज रहेगी। मेरे ख्याल से हमें ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस लेक्चर्स लग जाने चाहिए। पंद्रह से बीस लेक्चर्स अगर अभी हम आज स्टार्ट कर रहे हैं थर्ड अगस्त को, तो ये हमारे बीस अगस्त तक कंप्लीट हो जाएंगे। इससे ज़्यादा हमारे लेक्चर्स नहीं लगेंगे, मतलब कि एग्जाम से दस दिन पहले तक आपके कंप्लीट हो जाएंगे और अब आप अच्छे से इनकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स की शीट को cds की ड्राइव पर मैंने शेयर कर दिया है, आप लोगों के पास लिंक होगी नहीं है तो Telegram Group को ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर आप ज्वाइन कीजिए। cds का पूरा स्टडी मटेरियल cds drive में आपको मिल जाए, तो गो एंड वॉच it. और सबसे बड़ी बात, please like this video, share this video, subscribe to my channel और कमेंट कीजिए, एंगेजमेंट बढ़ाइए और अपने यार दोस्तों के साथ में चीज़ों को शेयर कीजिए जिन लोगों को इकोनॉमिक्स की ज़रूरत हो। और जाके आप ज्योग्राफी की जो प्लेलिस्ट है उसको भी देख लीजिए, ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट भी आपकी cds में बहुत हेल्प करेगी। चालीस लेक्चर्स हैं आधे आधे घंटे के, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। जय हिंद टू you.